Hello everyone, welcome to my channel. I am Paniksha Bhardwaj. तो आज के लेक्चर में हम क्लास नाइन्थ की एसएसटी के History का chapter number six, that is the integration of princely states, a case study of Jammu and Kashmir. तो अ, इंडिया को आज़ादी मिलने से पहले, या आप ये बोल सकते हैं इंडिया इंडिपेंडेंट होने से पहले, इंडिया के अंदर बहुत सारी प्रिंसली स्टेट्स थी। लगभग 565 बोल सकते हैं या 584 बोल सकते हैं, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग, अ, नंबर जो है आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कई कई जगहों पे जो है ना वो 584 दिया होगा और मैक्सिमम आपको 565 ही देखने को मिलेगा। तो इंडिया के अंदर इतनी प्रिंसली स्टेट्स थी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए प्रिंसली स्टेट्स क्या होती हैं। तो प्रिंसली स्टेट्स वो स्टेट्स थी जहाँ पे राजा का रूल होता था, प्रिंस का रूल होता था। उसी में आपकी एक जम्मू कश्मीर भी जो थी वो क्या थी, प्रिंसली स्टेट थी। इसके अलावा भी बहुत सारी स्टेट्स थी, जैसे आपके पास देखने को आपको मिलेगा हैदराबाद हो गया, इंदौर हो गया, मैसूर हो गया, सिक्किम हो गया, क्यूलिन हो गया, और भी बहुत सारी जो है, अ, ब-, अ, बघेलखंड, बलूचिस्तान, बहुत सारी। मतलब देखिए ना कितनी मैंने आपको नंबर कितना बताया, 565 भी बोला मैंने आपको, 584 भी बोला। अगर मतलब, मतलब इतना याद रखिए 500 से अबव था, ठीक है। कई जगहों पे आपको ये नंबर देखने को मिलेगा और कई जगहों पे ये नंबर देखने को मिलेगा, मिलेगा। हमने सभी के बारे में नहीं पढ़ना है, यहाँ पे हमें एक Case Study दिया है और Case Study में हमने सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर के बारे में पढ़ना है कि किस तरीके से जम्मू कश्मीर जो कि एक प्रिंसली स्टेट हुआ करती थी कॉलोनियल पीरियड के टाइम पे या प्री कॉलोनियल पीरियड के टाइम पे, उसको इंटीग्रेट किया गया, यानी कि मिलाया गया, ठीक है, किसके साथ, इंडियन या यूनियन ऑफ इंडिया के साथ, ठीक है, वो हम देखेंगे। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको Case Study का मतलब भी पता होना चाहिए। तो Case Study जो है ये एक डिटे-, डिटेल्ड स्टडी होती है किसी पर्सन की, किसी ग्रुप की, किसी सिचुएशन की over a period of time, ठीक है। अगर आप सोशल साइंसेज के अंदर Case Study को देखोगे तो Case Study एक रिसर्च मेथड है जिसमें, अ, किसी भी कंटेक्सचुअल कंडीशंस, ठीक है, यानी कि मतलब किसी एक पर्टिकुलर इवेंट या पर्टिकुलर सिचुएशन में कोई भी, अ, सर्कमस्टांसेस उस समय पे रहे होंगे उसके बारे में ये हमें क्या है, अ, इन डेप्थ और डिटेल्ड और अप क्लोज, अ, इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करती है। जैसे, अ, जम्मू कश्मीर, अ, एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था, किस तरीके से वो इंटीग्रेट किया गया इंडिया के साथ, मिलाया गया इंडिया के साथ, उसके बारे में हमने Case Study देख करना है, ठीक है। डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन हमारे पास आएगी ये पढ़ने के बाद। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए, तो क्या बोला जा रहा है, 1947 में, आपको पता है, अ, 1947 में 15 अगस्त 1947 में हमें आज़ादी मिली थी। तो जैसे ही हमें आज़ादी मिली ब्रिटिश रूल जो था वो ख़त्म हो गया था। लेकिन ब्रिटिश रूल ख़त्म होने से पहले ब्रिटिशर्स ने क्या कर दिया था, इंडिया को टू डोमिनेंस में, अ, अ, बांट दिया था, या, अ, या दो नए राज्य जो थे वो बना दिए थे। एक था आपका यूनियन ऑफ इंडिया, एक था आपका dominion of Pakistan. Union of India जो है ये लीगल नेम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ठीक है। डॉन-, डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान को आप बोल सकते हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, ओके।
तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि 1947 में जब ब्रिटिश रूल जो था वो एंड हो गया था, तो ब्रिटिश रूल के एंड होने के साथ साथ टू डोमिनेंस जो थे, डोमिनेंस का मतलब होता है राज्य, उनका, आ, उनकी क्रिएशन हुई थी। एक था आपका यूनियन ऑफ इंडिया और दूसरा था आपका डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान। तो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के अकॉर्डिंगली इसी एक्ट के तहत इंडिया और इंडिया को जो था वो डिवाइड कर दिया गया था इंडिया एंड पाकिस्तान में, ठीक है। तो क्या बोला जा रहा है, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 के तहत जो ब्रिटिश सुजेरनिटी थी इंडियन स्टेट्स के ऊपर, उसने क्या किया, मतलब वो भी ख़त्म हो गया और साथ ही साथ में जितनी भी ट्रीटीज़ और एग्रीमेंट्स जो थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर, उनका भी एंड हो गया। आपको पता है आज़ादी से पहले हमारे ऊपर ब्रिटिश का क्या था, रूल था, और उन्होंने हमारी इंडिया को क्या करके रखा हुआ था, कंट्रोल करके रखा हुआ था। सुजेरनिटी का मतलब ये होता है कि जब आपकी कंट्री के ऊपर कोई और आकर क्या करना शुरू कर दे, अपना कंट्रोल चलाना शुरू कर दे। जैसे आप कह सकते हैं इंडियन स्टेट्स के ऊपर ब्रिटिश की सुजरेनिटी थी। अब यहाँ पे कहा, कहा क्या जा रहा है कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के तहत जो कि 1947 में एक्ट लाया गया था, जो ब्रिटिश सुजेरनिटी थी ना इंडियन स्टेट्स के ऊपर, वो सारी की सारी ख़त्म होगी और उस उस सुजेरनिटी के ख़त्म होने के साथ साथ जितनी भी ट्रीटीज़ और एग्रीमेंट्स जो चल रहे थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर, वो भी क्या हो गए, ख़त्म हो गए। अब जितनी भी प्रिंसली स्टेट्स थी उनको आज़ादी दे दी गई, या तो आप इंडिया के साथ ज्वाइन हो जाएं, या तो आप पाकिस्तान के साथ ज्वाइन हो जाएं, या फिर आप इंडिपेंडेंट रहें। मतलब जैसे ही इंडिया और पाकिस्तान की पार्टीशन हो गया, कुछ प्रिंसली स्टेट्स जो थी वो मतलब आ, म, आ, क्या करते हैं, मान नहीं रही थी, ना ही वो इंडिया के साथ जाना चाहती थी, ना ही वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहती थी। तो उनको ये बोल दिया गया, उनको ये आज़ादी दे दी गई प्रिंसली स्टेट्स को कि भाई आप जो है आपके पास ये आज़ादी है, या तो आप इंडिया को चूज़ कर लो या तो आप पाकिस्तान को चूज़ कर लो। अगर आपको इन दोनों को नहीं चूज़ करना तो आप इंडिपेंडेंट भी रह सकते हैं। लेकिन लॉर्ड माउंटबैटन जो थे, ये कौन थे आपको पता होना चाहिए इनके बारे में। ये वॉइस रॉय ऑफ इंडिया थे, ब्रिटिश इंडिया के ये वॉइस रॉय थे। कि इन्हीं की निगरानी के अंदर जो है इंडिया की पार्टीशन हुआ था इंडिया और पाकिस्तान में। तो क्या है, ये उस समय के वॉइस रॉय थे, तो इन्होंने इनकी इन्होंने क्या किया, ये क्राउन रिप्रेजेंटेटिव थे, मतलब इनके पास उस समय पे ये वॉइस रॉय थे, मैंने आपको अभी बताया। तो ये क्या कर रहे थे, इन्होंने एक स्पेशल सेशन जो था वो कंडक्ट करवाया, मतलब जितने भी प्रिंसेस थे ना उन सबको दिल्ली में बुलाया और एक सेशन जो था, एक चैम्बर जो था वो बिठाया, जिसमें इन्होंने स्ट्रांगली ये एडवाइस किया कि थर्ड ऑप्शन जो है इंडिपेंडेंट रहने का वो क्या है, कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। अब जितनी भी प्रिंसली स्टेट्स थी वो तो या तो इंडिया के साथ जाएंगी या तो वो पाकिस्तान के साथ जाएंगी। उनको इंडिपेंडेंट रहने का जो राइट दिया गया था, आज़ादी दी गई थी, वो उनसे अब ले ली गई। ये किसके द्वारा किया गया था, लॉर्ड माउंटबैटन के द्वारा। आगे क्या बोला जा रहा है, जैसे most of the rulers acceded to either of the two dominions, तो मतलब मैक्सिमम जो रूलर्स थे ना प्रिंसली स्टेट के, वो दोनों में से या इंडिया के साथ कुछ चले गए और कुछ पाकिस्तान के साथ चले गए। लेकिन uh, कुछ अभी भी कुछ ऐसी प्रिंसली स्टेट्स थी, ना ही वो इंडिया के साथ जाना चाहती थी ना ही वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहती थी। तो रूलर जो थे जम्मू कश्मीर के वो फिक्स थे, वो मतलब ना ही वो इंडिया के साथ जाना चाहते थे ना ही वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहते थे और ना ही वो ये डिसाइड कर पा रहे थे कि वो जे एंड के जो है फ्यूचर कोर्स में मतलब किसके साथ जाएगा, ठीक है। उसको कुछ टाइम चाहिए था। इसके several causes were responsible for this delay और इस कॉजेज़ के लिए बहुत सारे सॉरी इस डिले के लिए, ये जो डिले किया गया ना कि ना ही वो किसके साथ जाना चाहता है, इंडिया के साथ, ना ही वो पाकिस्तान के साथ, मतलब वो कन्फ्यूजन में चला गया था। तो इस कन्फ्यूजन के पीछे बहुत सारे कॉजेज़ जो थे वो रिस्पॉन्सिबल थे। वो क्या थे अभी हम वो देखेंगे। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट सप्लाई होती थी कमोडिटीज़ की, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट सामान होता था, जो भी उसकी सप्लाई की जाती थी जम्मू कश्मीर के अंदर, वो कहाँ से की जाती थी? टेरिटरी ऑफ वेस्टर्न पंजाब, जो कि अभी पाकिस्तान में है और उस समय पे भी ये पाकिस्तान के साथ ही इसका मतलब जो था लिंक था, मतलब उस उधर ही फॉल करता था। बैंकिंग और पोस्टल सिस्टम जो था स्टेट का, जे एंड के स्टेट का, वो भी लाहौर के साथ था और लाहौर कहाँ है? पाकिस्तान के साथ है। इसलिए इंडिया जो था वो कन्फ्यूजन में था। उसने सोचा कि अगर मैं पाकिस्तान के साथ ज्वाइन नहीं करूँगा तो जितनी भी इंपॉर्टेंट कमोडिटीज़ जो कि जम्मू कश्मीर को मिलती हैं और बैंकिंग और पोस्टल सिस्टम जो, जो पाकिस्तान से ही हमारी कंट्री के अंदर जो आ, मतलब ये पूरा सिस्टम जो है वो चल रहा है, तो ये हमें नहीं मिलेगा। मतलब वो ऐसे कन्फ्यूजन में था। सिंस उस समय पर जो महाराजा रणबीर हरि सिंह थे, उनका जितना भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो थे जे एंड के के, वो सारे के सारे एफिलिएटेड थे पंजाब यूनिवर्सिटी के यूनिवर्सिटी के साथ। और वो पंजाब यूनिवर्सिटी कहाँ थी? वो भी लाहौर में थी, ठीक है। जैसे अगर आप अभी बात करेंगे जितने भी स्कूल्स जो हैं या जितने भी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो जे एंड के के साथ, मतलब जम्मू यूनिवर्सिटी के साथ लिंक करती है या कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ लिंक करती है। लेकिन उस समय पे जो जितने भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस थे ना, वो पंजाब यूनिवर्सिटी के साथ एफिलिएटेड थे और पंजाब यूनिवर्सिटी जो थी वो कहाँ पे थी? लाहौर में थी। Moreover, there was complete disagreement among the major political parties of the state on the issue of accession and all this put Maharaja in a dilemma. कहने का ये मतलब है यहाँ पे कि ये जो कंप्लीट डिसएग्रीमेंट था, मतलब बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो थी जे एंड के की या स्टेट की, वो भी डिसएग्री कर रही थी, वो भी ये बोल रही थी कि भाई तुम ना इंडिया के साथ जाओ ना तुम पाकिस्तान के साथ जाओ। इसी ये मतलब एसेशन के इशू पे बहुत ज़्यादा क्या है उनको डिसएग्रीमेंट जो है वो शो कर रही थी और इसी वजह से महाराजा जो थे वो क्या चले गए, डायलमा में चले गए। डायलमा का मतलब क्या है यहाँ पे कि कन्फ्यूजन में चले गए, ठीक है। फिर उसके बाद आया stand still agreement. Stand still agreement का मतलब ही क्या है कि मतलब कुछ टाइम के लिए रुक जाना। तो फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन को मतलब कि किसके साथ जाना है, किसके साथ जे एंड के को ज्वाइन करना है, मतलब इंटीग्रेट करना है इंडिया के साथ या फिर पाकिस्तान के साथ। तो इस सिचुएशन को डिसाइड करने के लिए महाराजा जो थे उन्होंने क्या किया, एक एग्रीमेंट लाया, स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट, ताकि उनको कुछ और टाइम मिल सके। और, और साथ ही साथ में उन्होंने ये ऑफ़र जो था, स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट का ऑफ़र जो था वो इंडिया और पाकिस्तान दोनों को क्या किया, ऑफ़र किया अगस्त बारह उन्नीस सौ सैंतालीस में। मतलब उन्होंने एक एग्रीमेंट बना लिया, ठीक है, महाराजा ने। और उस समय पे महाराजा कौन थे? तो महाराजा हरि सिंह थे, ठीक है। उन्होंने क्या किया, स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट को लाया और इस, इसी एग्रीमेंट के तहत उन्होंने कुछ और टाइम मांगा ताकि वो डिसाइड कर सकें कि वो इंडिया के साथ जाएंगे या फिर पाकिस्तान के साथ जाएंगे। और उन्होंने ये ऑफ़र जो है वो स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट का जो ऑफ़र है वो पाकिस्तान और इंडिया के साथ भी शेयर किया बारह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में।
It asserted the maintenance of status quo, a Latin phrase meaning the existing state of affairs. ये जो एग्रीमेंट है ना, इससे ये हो रहा था, इससे ये पता चल रहा था कि जिस कंडीशन में आप अभी स्टिल हैं वो कंडीशन आप कुछ टाइम तक के लिए क्या कर सकते हैं, कैरी ऑन कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जिस भी पोजीशन में स्टेट जो है वो अभी एग्जिस्ट कर रही है उसको वो कंटिन्यू कर सकती है in all matters as it was with the British Indian government. मतलब ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट के टाइम पे जैसे स्टेट थी, जम्मू कश्मीर जो स्टेट थी, जो भी वहाँ पे डिसीजंस लिए जा रहे थे, जो भी परफॉर्मेंस थी, ट्रीटीज़ थी, एग्रीमेंट्स थे, जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर जो भी मैटर्स जो चल रहे थे, उन्हीं कंडीशन में अभी भी जे एंड के स्टेट जो है वो कैरी ऑन कर सकती है। पाकिस्तान ने जो है वो ये ऑफ़र जो है वो एक्सेप्ट कर लिया 15 अगस्त 1947 में, वेयर एज इंडिया जो है उसने कुछ क्लैरिफिकेशन जो है वो मांगी। अब क्या-क्या इवेंट्स रहे एसेशन के लिए, ठीक है, मतलब इंडिया जो जे एंड के जो है वो इंडिया के साथ एसेस करेगी या फिर पाकिस्तान के साथ रहेगी, उसके पीछे क्या इवेंट्स रहे। तो महाराजा जो था वो डायलमा में था, मतलब बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में था एसेशन को लेके, स्टेट की एसेशन को लेके, with one of the two newly created dominants, मतलब कि किसके साथ जाके वो क्या करे, एसेस करे। लेकिन डायलमा जो था वो कम समय के लिए ही रहा। नंबर ऑफ़ इवेंट्स, बहुत सारे इवेंट जो थे वो अकर किए गए जल्दी जल्दी सक्सेशन के लिए, मतलब अकर किए गए, जिसने फाइनली ये डिसाइड कर लिया गया कि जम्मू कश्मीर जो है वो किसके साथ एसेस करेगा, इंडिया के साथ एसेस करेगा। सबसे पहला इवेंट जो वो यहाँ पे रहा एसेशन के लिए कि जे एंड के जो है वो इंडिया के साथ एसेस करेगा या किसके साथ एसेस करेगा, उसमें आ जाता है the case of Gurdaspur and the economic blockade, ठीक है। गुरदासपुर आपको पता है एक जगह है जो कि पंजाब में है, तो इकोनॉमिक ब्लॉकेड का मतलब होता है एसेंशियल सप्लाईज की ब्लॉकिंग कर देना। मतलब जैसे मैंने आपको बताया ना कि वेस्ट वेस्टर्न पंजाब से जम्मू कश्मीर के लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट कमोडिटीज़ जो थी उसकी सप्लाई की जाती थी वेस्टर्न पंजाब से जम्मू के अंदर, तो ब्लॉकेड कर दिया गया। अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि क्या हुआ, रेड क्लिफ जो थे, आपको पता होना चाहिए, अगर जो आपकी इंडिया और पाकिस्तान की जो डिमार्केशन लाइन लाइन है वो, या लाइन ऑफ कंट्रोल बोल सकते हैं आप जिसको, वो कौन सी है आपकी रेड क्लिफ लाइन। तो उन ये जो है साइरल जॉन रेडक्लिफ, इनका जन्म नाइनटीन एटीन नाइन्टी नाइन में हुआ था और डेथ इनकी 1977 में हुई थी। ये एक ब्रिटिश लॉयर थे और इनका जो है ब्रिटिश इंडिया की पार्टीशन करवाने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा था। तो अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, रेडक्लिफ कमीशन जो थी उसने ये डिसाइड किया कि वो क्या करेगा, थ्री तहसील्स जो हैं गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट की वो किसको दे देगा, इंडिया के साथ कनेक्ट कर देगा, मतलब इंडिया को दे देगा। और वो कौन कौन सी थी, वो थी गुरदासपुर खुद एक, दूसरी बटाला थी और तीसरी पठानकोट थी, ठीक है। उन्होंने ये बोला कि ये जो तीन तहसील्स हैं गुरदासपुर की, ये हम इंडिया के साथ दे देंगे, और इसमें पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया, तो जिसकी वजह से पाकिस्तान ने क्या किया, प्रेशर डालना शुरू कर दिया स्टेट के ऊपर, और वो क्या करने लगा, इंटरफेयर करने लगा एसेंशियल सप्लाईज के बीच के बीच में, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट कमोडिटीज़ जो थी जम्मू कश्मीर के लिए सप्लाई की जाती थी उसके बीच में वो इंटरफेयर करने लगा, और साथ ही साथ में पोस्टल और टेलीग्राफ सिस्टम के अंदर भी उसने डिस्टर्बेंस जो थी वो लाना शुरू कर दी।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है ट्राइबल इन्वेजन। तो क्या हुआ, एक सिग्निफिकेंट इंसिडेंट जो था, हादसा जो था वो अक्टूबर 1947 में हुआ, जब पाश्तून ट्राइबल जो थे उन्होंने कश्मीर को इन्वेड करना शुरू कर दिया, यानी कि उसके ऊपर हमला करना शुरू कर दिया कश्मीर के ऊपर। पाश्तून जो थे ये वो लोग थे जो कि southern Afghanistan and north western Pakistan के इनहेबिटेंट्स थे, रहने वाले थे। अक्टूबर 22 1947 में बहुत ज़्यादा लोग जो थे, आम ट्राइबल जो थे, मतलब हथियारों के साथ पाश्तून ट्राइबल जो थे उन्होंने मुजफ्फराबाद में एंटर किया और वहाँ से उन्होंने अपना प्रोग्रेस जो था वो आगे शुरू कर दिया। मुजफ्फराबाद से एंटर करके ये झेलम वैली रोड से श्रीनगर जाके पहुँचे। उनकी मार्च जो थी उनको चेक करा गया उरी में, और वहाँ पे बहुत ही बहादुरता के साथ 150 सोल्जर्स जो थे स्टेट के, जम्मू कश्मीर के, ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह की कमांड के अंडर इन्होंने क्या किया, उनको रोक लिया। तो लेकिन ये जो ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह जो थे ना, इनकी डेथ हो गई थी लास्ट इस बैटल में, मतलब ये बहुत, इनको सेवियर ऑफ कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है, और फर्स्ट बैट जब वॉर हुआ था कश्मीर का तो तब इनकी डेथ हो गई थी। अब क्या बोला जा रहा है, स्टेट फोर्सेस ने बहुत कोशिश किया कि वो अटैक को क्या करें, रिसिस्ट करें, रोक सके, लेकिन उनकी आर्मी कम थी, जे एंड के वालों की आर्मी कम थी, सिर्फ डेढ़ सौ सोल्जर्स थे, लेकिन जो वो ट्राइबल्स थे उनकी आर्मी ज़्यादा थी, तो ये लोग जो थे उस अटैक को नहीं रोक पा रहे थे और सिचुएशन जो थी वो हाथ से निकल रही थी। लेकिन महाराजा जो थे हरि सिंह जो थे उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिक्वेस्ट किया कि वो उनको मिलिट्री हेल्प प्रोवाइड करें और मिलिट्री फोर्सेस को डिस्पैच करें ताकि हम इस ट्राइबल अटैक को क्या कर सके, रोक सके। एक मीटिंग किया गया डिफेंस कमेटी के द्वारा अक्टूबर 25, 1947 में, किसकी लीड चेयरमैनशिप के अंडर, लॉर्ड माउंटबैटन की चेयरमैनशिप के अंडर दिल्ली में एक मीटिंग किया गया था डिफेंस कमेटी का, जिसमें महाराजा की डिमांड थी, मतलब महाराजा ने ये डिमांड किया था कि उनको आर्म्स और एम्यूनिशन जो है उसकी भी सप्लाई की जाए, लेकिन उनकी ये जो डिमांड थी, हाँ, ये अर्ज, ये जो अर्ज थी या ये जो डिमांड थी ये पॉसिबल नहीं हो सकी। और साथ ही साथ में वो चाह रहे थे कि ट्रुप्स जो हैं, आर्मी ट्रुप्स जो हैं वो जम्मू कश्मीर में आए, लेकिन जो ये थे लॉर्ड माउंटबैटन थे उन्होंने इनकी इस डिमांड को नहीं माना और उन्होंने बोला कि कोई भी ट्रुप जो है वो जम्मू कश्मीर में तब तक नहीं आएगा जब तक जम्मू कश्मीर जो है वो एसीड ना कर ले, यानी कि वो उस एसेशन को ना एक्सेप्ट कर ले। महाराजा हरि सिंह जो थे फिर उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन को साइन कर लिया 26 अक्टूबर 1947 में, और लेटर ऑन जो इंफॉर्मेशन थी वीपी मेनन के द्वारा मिलिट्री हेल्प की वो पहुंचाएगी और इंडियन आर्म्ड फोर्सेस जो थे उनको एयरलिफ्ट किया गया श्रीनगर के अंदर और फिर वो उन पाश्तून से जीत गए और रेस्क्यू ऑपरेशन जो था वो चल पड़ा और इन्वेडर्स को वापस भेज दिया गया। इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन के बारे में मैं पहले भी बता चुकी हूँ। इस एसेशन के तहत जितने भी प्रिंसली स्टेट्स जो कि मतलब मान नहीं रही थी कि वो इंडिया के साथ जाएंगी या पाकिस्तान के साथ जाएंगी, तो इस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन के तहत वो प्रिंसली स्टेट्स ने ज्वाइन कर लिया, कुछ इंडिया के साथ चलेगी, कुछ पाकिस्तान के साथ चलेगी, और जे एंड के जो था उसने इंडिया के साथ ज्वाइन कर लिया था 26 अक्टूबर 1947 में। ठीक है, तो आपको पता चल गया होगा कि अब जब जे एंड के जो है वो कब इंटीग्रेट हुआ था इंडिया के साथ।
देन उसके बाद इन्वेडर्स जो थे उन्होंने क्या किया, फिर से कोशिश की और वो लद्दाख को ऑक्यूपाई करना के लिए फिर से आगे। लेकिन it was saved on to the superior strategy of the Indian military and air force which built up defence for Ladakh. तो फिर से वही इंडियन मिलिट्री और एयरफोर्स ने क्या किया, अपनी स्ट्रेटेजी जो थी वो अपनाई और उन्होंने लद्दाख को कब्जा करने से बचा लिया। हाउएवर जो नॉर्थ रीजन है लद्दाख का, जैसे गिलगित हो गया, बाल्टिस्तान हो गया, ऐसा एरिया है जो कि मतलब लीज पर दिया गया था, ठीक है, uh, मतलब रेंट बोल सकते हो या एग्रीमेंट पे दिया गया था, साठ सालों के लिए ये एग्रीमेंट पे दिया गया था ब्रिटिशर्स को, ठीक है, महाराजा हरि सिंह के द्वारा, और इसको इन्वेडर्स ने ग्रैब कर लिया। लद्दाख वाला जो नदर्न रीजन जो है ना लद्दाख का, ये गिलगित बाल्टिस्तान वाला जो रीजन है, अभी भी आप इसके बहुत सारे केसेस सुनते होंगे। तो साठ सालों के लिए इसको लीज पे दे दिया गया था ब्रिटिशर्स को महाराजा हरि सिंह के द्वारा, लेकिन ये इन्वेडर्स ने क्या कर लिया, कब्जा कर लिया इसके ऊपर। फिर उसके बाद जनवरी 1948 में इंडिया जो था उसने एक और इशू जो है उसके ऊपर बढ़ा, और वो इशू क्या था कि पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर की कुछ टेरिटरीज को ऑक्यूपाई किया हुआ था। तो इंडिया ने ये इशू जो है वो यूएन वालों को बताया और उसके बाद यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने एक रेजोल्यूशन पास किया ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 1948 में, जिसके तहत एक एग्रीमेंट जो था वो साइन किया गया था। और एग्रीमेंट को जो था एग्रीमेंट ऑफ सीज फायर, जिसको एक और नाम से जाना जाता है the Karachi cease fire agreement, जो कि साइन किया गया था इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में 1949 में। इस एग्रीमेंट के तहत सी, इस सीज फायर एग्रीमेंट के तहत क्या हुआ, यूएन जो रेजोल्यूशन था उसकी कुछ कंडीशंस माननी पड़ी, और वो क्या था कि वन थर्ड जो टेरिटरी है जम्मू कश्मीर की, जिसमें गिलगित है, हुंजा, बाल्टिस्तान, रावलकोट, सुधांती, नीलम, भीमबर, मुजफ्फराबाद, कोटली, मीरापुर, ये सारा का सारा जो है ये पाकिस्तान के अंडर आ जाएगा या पाकिस्तान इसको ऑक्यूपाई कर लेगा, जिसको अभी हम किस नाम से जानते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर, वो हिस्सा जो कि पाकिस्तान ने अभी भी कैप्चर करके रखा हुआ है। अब आता है हमारे पास the formation of Jammu Kashmir constituent assembly, यानी कि अब जम्मू कश्मीर इंडिया के साथ इंटीग्रेट हो चुका था, एस एस इंटीग्रे बोल सकते हैं इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन उसने साइन कर लिया था। तो जम्मू कश्मीर को एक बेहतरीन और डेवलप्ड स्टेट बनाने के लिए कॉन्स्टिट्यूटेड असेंबली का होना भी बहुत ज़रूरी था, ताकि एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा सके। जैसे इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसी तरीके से जम्मू कश्मीर का भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था। तो अक्टूबर 1950 50 में क्या हुआ, जो जनरल काउंसिल थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, जो मैंने आपको पहले भी इसके बारे में बताया था, हमने पॉलिटिकल साइंस में इसके बारे में पढ़ा था, नेशनल कॉन्फ्रेंस एक पॉलिटिकल पार्टी थी जिसका पहले नाम क्या था, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस। तो क्या था, जनरल काउंसिल जो थी नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी की, उन्होंने एक रेजोल्यूशन जो था वो पास किया, जिसमें उन्होंने रिकमेंड किया इलेक्शन को कि कॉन्स्टिट्यूटेड असेंबली जो है वो लाई जानी चाहिए ताकि स्टेट को एक कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो प्रोवाइड किया जा सके। वो determine the future of J and K state, जिसमें जे एंड के के फ्यूचर को क्या किया जाएगा, डेटरमाइन किया जाएगा, ठीक है। फिर मई 1951 में करण सिंह जो कि सदर रियासत थे, in the capacity of the regent. Regent कौन होता है, जब ना ही कोई रूलर हो या फिर आप बोल सकते हैं एक पर्सन को अपॉइंट किया जाता है ताकि वो स्टेट को एडमिनिस्ट्रेट कर सके इन केस द मोनार्क जो है, मोनार्क यानी कि जो राजा का रूल है वो ख़त्म हो जाए या फिर वहाँ पे कोई राजा ना हो। तो एक रेजेंट जो था उसकी कैपेसिटी में करण सिंह जो थे वो सदर रियासत थे, उन्होंने एक प्रोक्लेमेशन जो था, एक ऑर्डर जो था वो पास किया जिसमें कॉन्स्टिट्यूटेड असेंबली जो थी उसको क्या करना था, मतलब उसके लिए इलेक्शंस कंडक्ट करवाए गए यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पे। इसके बारे में हम पॉलिटिकल साइंस के लेक्चर में मैं आपको बता चुकी हूँ, जो लास्ट चैप्टर था आप वहाँ पे जाके भी देख सकते हैं। तो क्या था पहले, इससे पहले जो है वो सिर्फ और सिर्फ कुछ ही लोगों को वोट देने का अधिकार था, लेकिन इन्होंने एक प्रोक्लेमेशन जो था उसको कन्वे किया और उसके तहत कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी वो चुनी जाएगी किसके बेसिस पे, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पे, यानी कि जो भी पर्सन 18 साल से ऊपर होगा वो वोट दे सकता है और जो उनके वोट के तहत पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी वो बनाएगी। इलेक्शन जो थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के वो अकॉर्डिंगली हेल्ड किए गए और असेंबली जो थी वो फर्स्ट टाइम मिली अक्टूबर 1951 में। कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो थी वो डीलिमिटेड कर दी गई। डीलिमिटेड यानी कि कुछ एक लिमिट जो थी वो तय कर दी गई कि जहाँ पे फोर्टी थाउजेंड पर्सनस होंगे वहाँ पे एक मेंबर जो है वो क्या किया जाएगा, चुना जाएगा। उन फोर्टी थाउजेंड मेंबर्स के ऊपर एक मेंबर जो है वो चुना जाएगा और पीपल जो है उनको एश्योर किया गया, उनको ये तसल्ली दी गई कि भाई आपके जो वोट होंगे वो फ्री और फेयर एक्सरसाइज किए जाएंगे, मतलब जो भी आप वोट दे रहे हो उनकी वैल्यू रखी जाएगी, उनकी इज्जत रखी जाएगी। फर्दर जो कॉन्स्टिट्यूशन था जे एंड के का वो, अ, अ, फोर्स में आ गया 26 जनवरी 1957 में। बना कब था कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो कब बना था, कब इफेक्ट में लाया गया था वो भी आप मुझे बताएंगे, और जे एंड के का कॉन्स्टिट्यूशन कब, अ, जो है वो बना था वो आप मुझे बताएंगे। बना, अ, जो था कब था, लेकिन फोर्स में कब लाया गया था 26 जनवरी 1957 में, और बना कब था ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके बाद ये कुछ इंपॉर्टेंट, अ, पॉइंट्स हैं इसके, और एक और ये है वीपी मेनन जो है वो इंडियन सिविल सर्वेंट थे जिन्होंने क्या किया था, was the constitutional adviser and political reforms commissioner to the last three viceroys during the British rule in India. He played an important role during the integration of the princely states. VP Menon जो थे ये इंडियन सिविल सर्वेंट थे जो कि क्या कर रहे थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र थे, साथ ही साथ में पॉलिटिकल रिफॉर्म कमिश्नर थे, और इन्होंने लास्ट थ्री थर्टी मतलब तीस सालों से जब ब्रिटिशर्स इंडिया के अंदर थे तो उस समय वॉइस रॉयज़ को ये क्या करते थे, सलाह वगैरह बताते थे या देते थे। और उसके बाद इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है Princely States की इंटीग्रेशन के टाइम पे। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ share करिएगा एंड चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा, ठीक है। और कोई भी कमेंट, सॉरी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you and have a beautiful day ahead.